Hello, so last video में हमने Hooks के बारे में जो भी पढ़ा था उसी Hooks को आज के वीडियो में भी हम कंक्लूड करने जा रहे हैं। एक और एग्जांपल के साथ Hooks को हम आप डिस्क्राइब कर रहे हैं एंड then हम नेक्स्ट जो हमारा वीडियो होगा उस वीडियो में हम React राउटर के बारे में बात करेंगे। सो प्लीज़ अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब और लाइक नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिए। Then हम React पे और ज़्यादा बेटर तरीके से आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। सो now hooks basically होता क्या है, स्टेट को मैनेज करने के लिए हम किसी भी वेरिएबल के स्टेट को मैनेज करना हो तो Hooks को हम यूज करते हैं। useState को बेसिकली हम यूज करते हैं, not hooks को, useState को हम यूज करते हैं। सो, यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल बनाने जा रहे हैं जिस एग्जाम्पल में दो हमारे बटन्स होंगे और उस बटन पे हम क्या चाहते हैं कि जब क्लिक करें तो एक बटन पे जब हम क्लिक करें तो इंक्रीमेंट हो और दूसरे बटन पे जब हम क्लिक करें तो वैल्यू हमारा डिक्रीज हो जाए। नाउ सो इसके लिए हमने क्या किया, एक एसआरसी में नया फाइल बनाया और उस फाइल का नेम हमने app.jsx दे दिया। बेसिकली JSX और JS में कोई डिफरेंस नहीं है। जावा स्क्रिप्ट एंड XML X JSX को कहा जाता है और JS हमारा क्या है, जावा स्क्रिप्ट। यानी कि HTML जो हम लिखते हैं, HTML इन, अब आप कह सकते हो कि HTML जो है हमारा वो जावा स्क्रिप्ट और XML को मिलकर एक हमने HTML का नया कॉन्सेप्ट जो जनरेट किया उसको हम JSX कहते हैं। नाउ सो यहाँ हमें काम करने के लिए सबसे पहले हम फंक्शन में बताने जाने, फंक्शनल बेस, फंक्शन बेस हम एप्लीकेशन मोस्टली बनाते हैं। रीजन की आज जो हमारी कंपनियां हैं, जितने भी हमारे कॉरपोरेट्स हैं, कॉरपोरेट्स मोस्टली फंक्शन बेस पे काम करती हैं, इसलिए मोस्टली जो हम स्ट्रेस देते हैं स्टूडेंट्स को या जो न्यू लर्नर हैं कि आप भी फंक्शनल बेस एप्लीकेशन पे ज़्यादा स्ट्रेस दीजिए और उस पर अपने आप को हैंड्स ऑन ज़्यादा कीजिए। इसलिए कि अगर आप जब लाइव प्रोजेक्ट पे जाते हो, जब भी आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे वर्क करने जाते हो React के अंदर में, तो मोस्टली हमको फंक्शनल बेस्ड एप्लीकेशन ही बनाना पड़ता है। तो उसके लिए हम यहाँ पे सबसे पहले एक फंक्शन बना लेंगे और इस फंक्शन को हमने यहाँ पे जनरेट करा लिया। React लाइब्रेरी को हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया और यूज Hooks को भी हमने, useState को हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। नाउ अब हमें क्या करना है कि इंक्रीमेंट और डिक्रीजमेंट, इंक्रीज एंड डिक्रीज दो फंक्शन बनाने हैं जिससे कि हम स्टेट को मैनेज कर सकें। सो, एक वेरिएबल हमने यहाँ पे डिक्लेयर कर लिया, वेरिएबल जिसका नेम हमने दिया नंबर, और सेट नंबर एक हमने फंक्शन बनाया और useState से उसके इनिशियल वैल्यू को हमने इनिशियलाइज कर दिया। इनिशियल वैल्यू आप कुछ भी रख सकते हो, जैसे हमने यहाँ पे वन रखा, इट मीन्स स्टार्टिंग में जो नंबर का वैल्यू है वो क्या है, वन है। नाउ अब हमने एक फंक्शन बनाया, फंक्शन <coughs> इंक्रीमेंट, और इस इंक्रीमेंट में हम क्या चाहते हैं कि वैल्यू वन बाई वन इंक्रीज हो। तो वैल्यू को इंक्रीज जब करना हो तो सेट जो हमारा फंक्शन था, जो हमने वेरिएबल डिक्लेयर करते समय दे रखा था, उसमें हम क्या चाहते हैं कि वैल्यू हमारा इंक्रीमेंट हो। अगर हम नंबर प्लस प्लस करते हैं तो इस केस में क्या होगा, आप ऑलरेडी अगर आपने पढ़ा है तो आपको पता भी होगा और हमने पहले के वीडियो में बताया हुआ भी है कि प्लस प्लस दो तरह से यूज होता है, एक हमारा प्री होता है और दूसरा हमारा पोस्ट होता है। अगर हम पोस्ट को यूज करते हैं तो पोस्ट यूज करने में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आएगी, आप जब पहली बार क्लिक करोगे तो इंक्रीमेंट वैल्यू नहीं दिखाई देगा, लेकिन जब दूसरे बार आप क्लिक करोगे तो प्रीवियस वैल्यू जो इंक्रीमेंट हुआ था वो शो होगा, यानी कि दो वैल्यू इंक्रीमेंट होगा बट शो एक ही वैल्यू को वो क्लिक करेगा। इसलिए बेटर हमेशा होता है कि इस तरह के केस में अगर आप इंस्टेंटली वैल्यू को देखना चाहते हो तो उस केस में आप प्लस प्लस पहले लगा दीजिए, यानी कि प्री इंक्रीमेंट हम करेंगे। नाउ अब ये मेरा फंक्शन बन गया। दूसरा फंक्शन हम एक बनाना चाहते हैं डिक्रीज करने के लिए, तो हमने यहाँ पे फंक्शन दिया डिक्रीज, और इस डिक्रीज फंक्शन के अंदर हमने क्या किया, सेम जो सेट हमारा नंबर है उस सेट नंबर के अंदर माइनस माइनस नंबर को कर दिया। नाउ अब ये हमारे दोनों फंक्शन बन गए। अब इन दोनों फंक्शन को बनाने के बाद हम क्या चाहते हैं कि इसको अब हम कॉल करें, कॉल करें और कॉल करने के बाद बटन पे जब हम क्लिक करें तो एक इंक्रीमेंट करे और दूसरा डिक्रीज करे। तो इंक्रीमेंट और डिक्रीजमेंट के लिए हमको यहाँ पे सबसे पहले बटन बना लें और उसका थोड़ा सा हम आज उसमें सीएसएस को भी अप्लाई करेंगे सो that कि आपको लग, पता लग जाए कि सीएसएस हम कैसे यूज करते हैं। सो रिटर्न के अंदर फ्रैगमेंट टैग, टैग में हमने यहाँ पे सबसे पहले एच वन लिखा, एच वन को स्टाइल दिया हमने, स्टाइल सीएसएस यहाँ यूज करने के लिए ये कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम यूज करते हैं, बट डबल कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम यूज करते हैं। फाइन। तो सीएसएस में हमने क्या कहा कि जो हमारा ये एच वन है उसका बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर जो बैकग्राउंड कलर हो वो पर्पल आ जाए, and font, font size, font size हमने कहा 40 पिक्सल मेरा आए। बॉर्डर जो भी हम यहाँ पे वैल्यू देंगे, की और वैल्यू दो चीज हम यूज करते हैं, तो की और वैल्यू में value always in a form of string हमको पास करना होता है। अगर आप नॉर्मल सीएसएस की बात करते हैं तो उस केस में हम क्या यूज करते थे, बैकग्राउंड हाइफन कलर हम यूज करते थे। बट जब हम React के अंदर इनलाइन सीएसएस को यूज करते हैं उस केस में बैकग्राउंड कलर या जितने भी आपके सीएसएस के एट्रीब्यूट थे वो सारे एक सिंगल वर्ड बन जाते हैं और वो कैमल केस के तरह यूज होता है। कैमल केस का मतलब क्या हुआ कि पहला वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर स्मॉल होगा, दूसरे वर्ड का फर्स्ट कैरेक्टर कैपिटल होगा। तो हम इसी पर्पस से, इसी को बताने के लिए हमने आपको यहाँ पे ये सीएसएस को अप्लाई किया है। एंड then border हमने कहा कि बॉर्डर हमको यूज करना है, और बॉर्डर हम क्या चाहते हैं कि इसका बॉर्डर जो है थिकनेस टू पिक्सल हो, सॉलिड हो और रेड कलर में बॉर्डर आ जाए। नाउ अब ये एच वन हमारा कंप्लीट हो गया, जो एच वन हमने लिया था इस एच वन को हमने डिस्क्राइब कर दिया। देन एच वन में हम लिखना क्या चाहते हैं, हम लिखना चाहते हैं use state example. Fine. Now अब ये हमारा useState example हमने बना लिया एक। देन अब जो फॉन्ट्स जो हमको मेनली वर्क करना था उसी वर्क को कि कैसे हम अपने नंबर को इंक्रीज करें और डिक्रीज करें, उसके लिए हमने यहाँ पे दो बटन बनाए। बटन टाइप, आप सिंपल बटन ले लीजिए और ऑन क्लिक इवेंट को हमने हैंडल किया और इस इवेंट में हमने कॉल कर दिया इंक्रीमेंट जो फंक्शन बनाया था उस इंक्रीमेंट फंक्शन को कॉल किया और इस बटन पे लिखना क्या है तो हमने कहा इंक्रीमेंट। नाउ लाइन को हमने ब्रेक कर दिया। सेकंड बटन बनाया, बटन टाइप, बटन, और इसके ऑन क्लिक इवेंट पे हमने डिक्रीज जो बनाया था उसको कॉल कर लिया। फाइन, देन इस पे हमने लिख दिया डिक्रीज। देन अब ये आउटपुट तो हमारे क्लिक करने से हमको मिल जाएगा, बट हम क्या चाहते हैं कि जो आउटपुट आए वो आउटपुट हमारे स्क्रीन पे शो भी हो। तो सेम इस h1 टैग के नीचे h2 साइज में हमने क्या कहा, टोटल नंबर वैल्यू कोलन। अब उस वैल्यू को हम प्रिंट करना चाहते हैं तो हमने यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस के अंदर नंबर दे दिया। नाउ पहले इसको रन कर लेते हैं, फिर इसके बारे में और जो भी हमको बताना होगा हम इसमें आपको बताते रहेंगे। npm start हमने कर दिया। इन बिटवीन हम इस पे बात कर रहे हैं। अब ये जो बटन पे जैसे ही हम ऑन क्लिक यानी कि बटन पे क्लिक करेंगे तो इंक्रीमेंट वो इस फंक्शन के पास जाएगा और नंबर के वैल्यू को इंक्रीज कर देगा। और नंबर के वैल्यू को इंक्रीज करने के बाद टोटल वैल्यू यहाँ पे प्रिंट करता जाएगा कि ये कितना हो गया। हमने केवल वैल्यू लिखा, टोटल को हटा दिया है। नाउ अब जब ये पूरा वैल्यू प्रिंट कर लेगा, आप यहाँ देखिए आपके पास आउटपुट आ गया, ये हमारा आ गया। ये हमने सीएसएस यूज किया था, सीएसएस से मेरे पास आ गया। बाय डिफॉल्ट ये क्या है, वन हमने दे रखा था, ये इंक्रीज हो रहा है और ये डिक्रीज हो रहा है, बट डिक्रीज होते होते ये जीरो हो जा रहा है। हम क्या चाहते हैं कि नहीं, ये जीरो नहीं हो, ये जो जीरो हो रहा है वो वन से ज्यादा ही हो। तो डिक्रीज करते समय आप यहाँ कंडीशन दे दीजिए, if number greater than one अगर है देन हमको <coughs> ये सेट नंबर को माइनस करना है, अदरवाइज माइनस नहीं करना है। फाइन, अब हमने दोबारा इसको चेक किया, ये वन हमारा डिफॉल्ट वैल्यू था, वन इंक्रीमेंट होता गया, नाउ हमने डिक्रीज किया, अब ये वन से नीचे नहीं आएगा। सो, इस तरह से हम अब बटन पे भी हम क्या चाहते हैं कि सीएसएस को अप्लाई कर दें, बटन को हम सीएसएस अप्लाई करना चाहते हैं। तो सीएसएस अप्लाई करने के लिए हम यहाँ दो तरीके से यूज कर सकते हैं। अगर हम एक्सटर्नल सीएसएस को यूज करना चाहते हैं तो हमने एक यहाँ पे फाइल बना लिया स्टाइल डॉट सीएसएस।
और स्टाइल डॉट सी एस एस में बटन का हमने स्टाइल चेंज कर दिया। क्या चेंज किया? मार्जिन। मार्जिन हमने कहा ऑल टुगेदर, यानी कि चारों तरफ लेफ्ट राइट बॉटम और में जो स्पेस हो वो 20 पिक्सल का स्पेस हो। बॉर्डर, बॉर्डर हमने कहा 3 पिक्सल सॉलिड रेड कलर में आ जाए। बैकग्राउंड कलर जो एक्सटर्नल होगा वो हमारा ओल्ड टेक्निक ही होगा, ओल्ड जैसे हम सीएसएस यूज करते थे उसी स्टाइल से यूज करेंगे, बट इनलाइन और इंटरनल जो है वो हमारा चेंज हो जाता है। अब हमने बैकग्राउंड कलर कहा कि मेरा एक्वा हमारा कलर हो। बॉर्डर रेडियस, बॉर्डर रेडियस हमने कहा 10 पिक्सल का हो जाए। नाउ ये जो हमने स्टाइल सीएसएस बनाया, अब इसको हम अप्लाई करना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में, तो उसको हम कैसे करेंगे? यहाँ पे सीएसएस को हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। इंपोर्ट रूट के अंदर है और नेम हमारा है स्टाइल डॉट सीएसएस। फाइन, हमने इसको यूज किया। Now you can see it can change. अब ये चेंज हो गया। यहाँ देखिए मार्जिन चारों तरफ से हमारे आ गए, इसका हमारा सराउंडिंग जो बॉर्डर है वो आ गया, हमने रेडियस भी चेंज कर दिया। सो इस तरह से हम यूज कर सकते हैं एक्सटर्नल सीएसएस। अगर आप इंटरनल सीएसएस बनाना चाहते हो, इंटरनल आप कोई भी यूज करना चाहते हो तो इंटरनल भी आप यूज कर सकते हो। इंटरनल के लिए हमको वेरिएबल्स बनाने पड़ते हैं। वेरिएबल हम बनाते हैं कैसे? जैसे हमने कहा var डेटा, और यहां हमने एक केवल simple font family, font family और फॉन्ट फैमिली में अल्जेरियन हमने ले लिया। नाउ <coughs> फॉन्ट के अंदर बटन पे स्टाइल हमने यूज किया, स्टाइल, और स्टाइल में कॉल किसको कर दिया? डेटा को। अब आप देख चेक कर सकते हो कि यहाँ पे उसका फॉन्ट क्या हो गया, अल्जेरियन हमारा फॉन्ट हो गया। अगर आप डिक्रीज पे यही करना चाहते हो तो आप डिक्रीज पे भी कर सकते हो। स्टाइल लिखिए यहाँ पे स्टाइल, और इसमें आपने दे दिया डेटा जो हमने सीएसएस इंटरनल बना रखे थे। तो इससे अब आपको पता लग गया कि सीएसएस को हम कैसे React में यूज करते हैं। तीन तरह के हमारे सीएसएस होते हैं, इंटरनल सीएसएस, इनलाइन सीएसएस और एक्सटर्नल सीएसएस। तो एक्सटर्नल सीएसएस तो ओल्ड स्टाइल में ही जैसे आप सीएसएस लिखते थे वैसे ही हम लिखते थे, लिखते हैं और उसको केवल हमें इंपोर्ट करना होता है। इंटरनल जो हम बनाते हैं उसके लिए एक वेरिएबल हम डिक्लेयर करते हैं और उस वेरिएबल के अंदर सीएसएस जो भी आपको अप्लाई करना हो आप यूज कर सकते हो। जैसे सपोज हमको फॉन्ट साइज भी बड़ा करना है तो हमने यहाँ फॉन्ट साइज दिया और फॉन्ट साइज हमने कहा थर्टी पिक्सल का हो जाए, फाइन। सो थर्टी पिक्सल ये हमारा फॉन्ट साइज, जैसे ही हमने इसको सेव किया ऑटोमेटिकली आप देखिए बटन पे हमारा ये चेंजेज रिफ्लेक्ट में आ गया। सो इस तरह से हम इंटरनल सीएसएस बना सकते हैं और इनलाइन सीएसएस हम जहां भी बनाना चाहते हैं स्टाइल के अंदर डबल करली ब्रेसेस के अंदर जैसे इंटरनल सीएसएस लिखते थे वैसे ही हम यहाँ पे सीएसएस को यूज करेंगे। सो, अभी आपने देखा कि हम कैसे useState को यूज करके और सीएसएस को यूज करके एक हमने फॉर्म बनाया जिसमें हमने दो बटन बनाए और उस पर इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट को यूज किया useState को यूज करके, Hooks को यूज करके। सो, इस तरह से हम Hooks को यूज करते हैं। सो आई थिंक अब आपको बहुत अच्छे तरह से Hooks यूज करने आ गया होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम React राउटर पढ़ेंगे। So thanks for today, thanks.
Much.